उत्तर प्रदेश के विधानसबा चुनाव में किसानों का मुद्दा काफी एहम माना जा रहा है किसान अंदोलन ने वैसे भी समुद्दे को पहले से ही तुलना काफी ज्यादा महत्वपून बना दिया था किसान नेता राकेश टिकैट की लोग प्रियता भी आसमात चुने लगी थी इसी वज़ा से मेरट में NH58 पर अकलेश और जयन्त के साथ राकेश टिकैट के पोस्टर लगा दिये गए पोस्टर में निखा है कि हार गया भीमान जीत गया किसान अब इन पोस्टर में अकलेश यादव भी दिख रहे हैं आरलजी निटा जयन्त चौधरी भी दिख रहे हैं और बीच में तिरंगा लिए खड़े हैं राकेश टिकैट अब इस पोस्टर पबवाल भारते किसान यूनियन ने कार दिया है साफ कर दिया है कि उनके नेता का पोस्टर राजनितिक फाइदे के लिए इस्तिमाल नहीं किया जा सकता उनकी तरफ से इसे एक राजनितिक स्टंट बता दिया गया है ऐसे में भाक्यू कारकरताओं का कहना है कि उन्होंने पोस्टर नहीं देखे लेकिन अगर ऐसे पोस्टर लगे हैं तो ये राजनिते के स्टंट हैं इनसे भाक्यू का कोई लेना देना नहीं है कारेकरताओं का कहना है कि वो सिर्फ किसान हित में काम करते हैं अगर कोई बोट के लिए राकेश्टिकैट का पोटो लगा रहा है तो यह अनुचित है क्योंकि उनका यूनियन जो है इसको अनुमती नहीं देता वैसे इस विवाद पर अकलेश यादव या फिर जयनत ने कोई भी प्रतिक्रियाप तक नहीं दी वहीं राकेश्टिकैट ने भी आगे आकर कोई बयान चारी नहीं किया है तो राकेश्टिकैट एक बाप फिर से विवादों में घिर रहे हैं आपकी पोस्टर देख सकते हैं टीवी स्क्रीन्स पर आपके देख रहा है के एक तरफ जन चौधी नज़र आ रहे हैं तो दूसरी तरफ अकलेश यादव और बीच में जंडा लिए राकेश्टिकैट न नज़र आ रहे हैं जिस पर अब भाक्यूने आपती जताई है